आज की हमारी क्लास फोर है। हमारी क्लास वन टू थ्री ये हो गई हैं और अच्छे से क्लास हुई हैं। ये क्लास आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, क्योंकि अगर आप स्टार्ट स्टार्टिंग से कोई भी चीज़ आप देखेंगे तो आपको वो चैप्टर में आपका कमांड अधिक हो जाएगी। जैसे बीयरिंग क्लास की हमने थ्री क्लासेस हो चुकी हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाके देखेंगे तो आपको क्या बहुत कुछ यहाँ पे बेयरिंग चैप्टर से सारे क्वेश्चन आपको याद हो जाएंगे जो आप अक्सर भूल जाते हैं। तो यहाँ पे हम क्लास फोर देखेंगे। क्लास फोर में हमारा लाइव टेस्ट जो तीस हुआ था और उसके क्वेश्चन के डिस्कशन करेंगे, विथ फिगर के साथ डिस्कस करेंगे। अगर आपने लाइव टेस्ट ज्वाइन नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई, वहाँ से आप क्लिक करके लाइव टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं, जो डेली लाइव टेस्ट होता है। आज का लाइव टेस्ट जो होगा वो नाइट में टेन पी एम में स्टार्ट होगा, तो ध्यान दीजिएगा टेन पी एम में नाइट में स्टार्ट होगा। चैप्टर हमारा बियरिंग ही रहेगा और शायद ही आज लास्ट चैप्टर है, इसके बाद हमारा नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट होगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज के लाइव टेस्ट में हम यहाँ पे रोलर बियरिंग के टाइप के बारे में क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। पिछले वीडियो में हमने जो आज ही अपलोड किया था वो हमने डिस्कस किया, उसमें बाल बॉल बेयरिंग के टाइप के बारे में डिस्कस किया था। तो आशा करते हूँ आपको उसमें हर चीज़ समझ में आ गई होगी। तो बॉल बेयरिंग के जो भी टाइप है उनमें हमने सीख लिया था, उनका भी एक बार रिवीजन कर लेंगे। और अगला आप रिवीजन करेंगे जो हम पढ़ेंगे वो हम पढ़ेंगे रोलर बेयरिंग के टाइप। चलिए फ्रेंड्स हम पहुंच जाते हैं, एक बार देखते हैं रोलर बेयरिंग का फिगर किस टाइप का होता है, कैसे उसे हम याद करेंगे। बॉल बेयरिंग और रोलर बेयरिंग में अंतर सिर्फ इतना होता है फ्रेंड्स कि जो आपका रोलर बेयरिंग में रोलर जो होता है इस टाइप का, मतलब एक रोलर लगा होता है, बॉल बेयरिंग में बॉल होती है। अंतर एक और मेन चीज़ का अंतर होता है कि जो कांटेक्ट एरिया होता है, बॉल बेयरिंग का जो कांटेक्ट एरिया होता है एक पॉइंट होता है, मतलब कि जैसे भी अगर आप बॉल कहीं रख देते हैं तो उसका एक पॉइंट बनता है। ठीक है, जब आप र, क्या रखेंगे आप ये, अगर आप रोलर रख देते हैं, ठीक है, आप फर्श पे रोलर रख देते हैं, एक कांटेक्ट एरिया जो बनेगा वो एक लाइन बनेगा। तो कहने का मतलब हमारा जो रोलर बेयरिंग का कांटेक्ट एरिया होता है एक, एक प्रकार की लाइन होती है, ठीक है, और जो इसका कांटेक्ट एरिया होता है बॉल बेयरिंग का एक पॉइंट होता है। इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये हमारा रोलर बेयरिंग और बॉल बेयरिंग में अंतर होता है। हम यहाँ पे पढ़ेंगे कि रोलर बेयरिंग के टाइप के बारे में। तो रोलर बेयरिंग के टाइप यहाँ पे आप देख रहे हैं self aligning align roller bearing. देखिए self align roll roller bearing का दूसरा नाम हम आपको बता दें बैरल रोलर बेयरिंग। ठीक है, तो इसका दूसरा नाम क्या है, बैरल रोलर बेयरिंग।
इसमें क्या होता है बैरल रोलर बेयरिंग में, देखिए आप यहाँ पे ध्यान से दिखेगा तो किनारे आपको यहाँ पे इसका डाया कम दिखेगा और बीच में इसका डाया अधिक होता है। तो बैरल रोलर बेयरिंग में क्या होता है कि इसके जो रोलर होते हैं वो ड्रम एवं बैरल के आकार के होते हैं। तो जैसा हमारे ड्रम या बैरल होते हैं, मतलब कैसा होता है कि बीच का वो डाया उस थोड़ा थोड़ा अधिक होता है और किनारे के जो डाया होता है, जो डायामीटर होता है वो क्या होता है, कम होता है। तो ये हमारा रोलर क्या है, बैरल रोलर बेयरिंग पहचानने की एक ट्रिक है या तरीका है। तो दूसरा नाम ये क्या है, सेल्फ अलाइंग रोलर बेयरिंग। इसमें क्या होता है, ये इधर से उधर मूवमेंट कर सकता है, जैसे आप ये देख सकते हैं। और इसका प्रयोग वहाँ पर करेंगे जैसा हमने ये हमारी कौन सी बेयरिंग है, सेल्फ अलाइंग बॉल बेयरिंग, ठीक है। ये हमारी कौन सी है, सेल्फ अलाइंग रोलर बेयरिंग। तो अंतर क्या है दोनों में, दोनों में अंतर ये है कि इसमें हमारा बॉल है, इसमें हमारा बॉल यूज किया गया, इसमें हमारा रोलर यूज किया गया है, है ना। तो दोनों का अंतर इतना केवल ये है। अब इसमें भी हमने आपको बताया था कि सेल्फ अलाइंग बॉल बेयरिंग भी एक, एक इसमें भी हमारी डबल क्या होता है, डबल रो होती है, मतलब कि इसमें भी देखो आपका डबल रो यहाँ पे दिख जाएगा। तो मतलब डबल रो बॉल बेयरिंग भी एक प्रकार की ये थी। यहाँ पर हम ये पढ़ रहे थे कि हमारा जो self align ball roller bearing होता है, इसका दूसरा नाम हमने क्या बताया, बैरल रोलर बेयरिंग। दूसरा हमने पॉइंट क्या बताया, इसका जो डायमीटर होता है बीच में अधिक होता है और किनारे आपका डायमीटर क्या होता है, इसका कम होता है। नेक्स्ट यहाँ पे इसका पॉइंट जान लेते हैं। बस इम्पोर्टेंट इसका यही है। और इसका प्रयोग वहाँ पर करेंगे जहाँ पर प्ले है किसी शाफ्ट में, तो वहाँ पर वहाँ पर इस रोलर बेयरिंग का यूज करेंगे, ठीक है। प्ले का मतलब है वाइब्रेशन कहीं शाफ्ट में, या फिर इस प्रकार वहाँ पर करेंगे जहाँ पर शाफ्ट को सीधे सीधे रखने में कठिनाई आती हो, तो वहाँ पर इस बेयरिंग का प्रयोग करेंगे, ठीक है। कहाँ पर, जहाँ पर सी शाफ्ट को सीधे रखने में कठिनाई आती हो तो वहाँ पर इसको रोल किसका प्रयोग करेंगे, बैरल रोलर बेयरिंग अथवा सेल्फ अलाइंग बॉल बेयरिंग, तो रोलर बेयरिंग, ठीक। तो आशा करते हैं अब आपको ये याद हो गया होगा। नेक्स्ट यहाँ पे देख लेते हैं सिलेंड्रिकल रोलर बेयरिंग। इसका यूज कहाँ करेंगे, सिलेंड्रिकल रोलर बेयरिंग यूज वहाँ पर करते हैं जहाँ पर हमारा भार अधिक लगता है, किसी शाफ्ट पर हमारा फोर्स अधिक लग रहा है, तो वहाँ पर हम सिलेंड्रिकल रोलर बेयरिंग का यूज करते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स इसमें क्या होता है, इसमें इस बेयरिंग में भार सहने की क्षमता अधिक होती है। तो सिलेंड्रिकल रोलर बेयरिंग में क्या होता है, भार सहने की क्षमता अधिक होता है, इसलिए यूज इसका यूज वहाँ करते हैं जहाँ पर हमें भारी भारी मतलब भारी कार्यों के लिए हम सिलेंड्रिकल रोलर बेयरिंग का यूज करेंगे।
अब अगला पॉइंट यहाँ पे कौन सी बेरिंग है, टेपर्ड रोलर बेरिंग, जो वेरी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ये एग्जाम में से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि ऑटोमोबाइल सेक्शन में किस बेयरिंग का यूज किया जाता है, तो टेपर रोलर बेयरिंग का हम यूज करते हैं ऑटोमोबाइल उद्योग में। इसमें क्या होता है आपका टेपर रोलर बेयरिंग में, इसमें हमारा जो रोलर होता है टेपर में होता है, ठीक, इसलिए इसको टेपर रोलर बेयरिंग कहते हैं। तो टेपर रोलर बेयरिंग में हम आ, क्या है कि टेपर रोलर फिट करते हैं। और दूसरा मेन इंपॉर्टेंट हमने बताया, जैसा अभी बताया था कि इसका प्रयोग हम कहाँ करेंगे, इसका प्रयोग हम ऑटोमोबाइल सेक्शन में करेंगे। तो ये दो इसके मेन इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हमारा फिगर क्या है, यहाँ पे शो कर रहा है needle roller bearing, very important है। ये फिगर जो आप देख रहे हैं नीडल रोलर बेयरिंग है, ठीक है फ्रेंड्स। इसमें क्या होता है, इसके जो रोलर होते हैं सुई, एक प्रकार की नीडल सुई होती है, उसके उस साइज के समान आप कह सकते हो कि नीडल बेयरिंग जो होते हैं इसके जो रोलर होते हैं वो नीडल या सुई के समान होते हैं। इससे क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि इसका जो डाया होता है या कितने व्यास तक पाया जाता है, तो नीडल बियरिंग के रोलर जो होते हैं यह दो एम एम से दस एम एम तक पाया जाता है। कितना, दो एम एम से दस एम एम तक roller bear needle roller bearing के रोलर का व्यास होता है, ठीक, दो एम एम से दस एम एम तक। और नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि नीडल बियरिंग का प्रयोग कहाँ करते हैं, तो जहाँ पर शुद्ध, शुद्धता में सॉफ्ट मतलब मूवमेंट हो, यहाँ पे कहीं पे शुद्ध काम हो रहा है एक्यूरेसी में, जैसा हमारा हवाई जहाज़ है तो वहाँ पर क्या सारा काम पार्ट्स वार्ट्स एक्यूरेसी में काम करते हैं, तो वहाँ पर हम हवाई जहाज़ में नीडल, नीडल रोलर बेयरिंग का यूज करते हैं, ठीक। तो यहाँ से दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन ने बता दिया। चौथा क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि इसकी जो लंबाई होती है, ठीक है, इसकी जो लंबाई होती है रोलर की लंबाई ये कहाँ से ली जाती है, तो जो शाफ्ट जो हमारा व्यास होता है, व्यास कितना हमने बताया दो से दस एम एम तक क्या होता है इसका व्यास होता है। तो इसकी लंबाई जो होती है व्यास से पाँच से दस गुना ली जाती है। मतलब अगर हमारी व्यास अगर हमारी क्या इसकी पाँच है, ठीक है, किसका रोलर बेयरिंग का अगर हमारा व्यास व्यास जो है डायमीटर पाँच है तो इसी का हम पाँच से दस गुना तक हम रोलर बेयरिंग जो नीडल रोलर बेयरिंग के वहाँ से लंबाई निकालते हैं, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया आ गया होगा कि नीडल रोलर बेयरिंग की लंबाई कहाँ से लेते हैं, मतलब किसके आधार पे हम चयन करते हैं कि रो, नीडल रोलर बेयरिंग की लंबाई इतनी होनी चाहिए, इतनी होनी चाहिए। तो ये हम निर्धारित करते हैं कि हमारा डायमीटर कितना है। अगर हमारा नीडल रोलर बेरिंग का डाया अगर हमारा मान लो कितना है, सात एम एम है, ठीक है, तो उसमें हम उसी टाइप से गुणा कर देते जो हमने आपको बताया था कि पाँच से दस गुना हमारी होती है, ठीक है। तो रोलर ये आपको समझ में आ गया होगा, तो ठीक है। तो यहाँ पे हमारा और कोई क्वेश्चन है तो हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया। अब एक हमारा यहाँ पे देख लें एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बेयरिंग, तो ये हमने पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं। चलिए यहाँ पे हमने देख लिया, अब हम और इसके टाइप के बारे में देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम जल्दी से बॉल बेयरिंग का थोड़ा सा रिवीजन करेंगे, इसके बाद हम टाइप ऑफ रोलर बेयरिंग के बारे में जानेंगे। तो हम यहाँ पे हमने अब फिर से आपको रिवीजन करवा देते हैं कि सिंगल रो बॉल बेयरिंग का हमने यूज क्या बताया था। हमने दो दो का जोड़ा लेके साथ में बनाए थे, जो ट्रिक आपको बताई। सिंगल रो बॉल बेयरिंग का यूज वहाँ पर करेंगे जहाँ पर हाई स्पीड तथा चारों तरफ से लोड पड़ रहा हो, चारों तरफ चारों तरफ से चारों दिशाओं से जहाँ पर लोड पड़ रहा हो वहाँ पर हम सिंगल रो बॉल बेयरिंग का यूज करेंगे। डबल रो बॉल बेयरिंग का यूज वहाँ करेंगे जहाँ पर एक तरफ से लोड, एक ही दिशा में लोड पड़ रहा हो वहाँ पर डबल रो बॉल बेयरिंग का यूज करेंगे। और हमने इसका एग्जाम्पल दिया था वर्टिकल मिलिंग मशीन में डबल रो बॉल बेयरिंग का यूज करते हैं। नेक्स्ट हमें यहाँ पे आपको बताया था एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बेयरिंग और रेडियल कॉन्टैक्ट बॉल बेयरिंग के बारे में। तो एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बेयरिंग में क्या होता है, ये एक एंगल में होते हैं, इनमें आपस में चौदह डिग्री का एंगल बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने बताया था कि एंगल कॉन्टैक्ट बॉल बेयरिंग इसका प्रयोग हम हाई स्पीड तथा कम लोड के लिए करते हैं, हाई स्पीड और कम लोड, ठीक है। जबकि यहाँ पे हम रेडियल कॉन्टैक्ट बॉल बेयरिंग का यूज हाई स्पीड तथा हाई लोड के लिए करते हैं। तो ये आपको याद, एक आपको ये जो है टेबल जो है आपको ये क्या करना, कॉपी में नोट कर लेना, सीरियल से लिख लेना ताकि आप कभी भूलेंगे नहीं। तो रेडियल कॉन्टैक्ट बॉल बेयरिंग में क्या होता है, इसके केज हमारे एक रेडियस में होते हैं, इसका यूज हम हाई स्पीड तथा हाई लोड के लिए करते हैं। सेल्फ अलाइनमेंट बॉल बेयरिंग का यूज कहाँ करते हैं, जहाँ पर भी किसी भी शाफ्ट में हमारी प्ले है, वाइब्रेशन है, वहाँ पर इसका यूज करेंगे, जहाँ पर जैसा एग्जांपल हमारा ट्रेन है। नेक्स्ट यहाँ पे देख लेते हैं टेपर रोलर, जो हमारे रोलर बेयरिंग है इसके टाइप कितने हैं। रोलर बेयरिंग हमारे फोर टाइप के होते हैं, cylindrical roller bearing, barrel roller bearing, needle roller bearing, taper roller bearing. इनके बारे में जान लेते हैं जल्दी से। सिलिंड्रिकल रोलर बेयरिंग अभी हमने फिगर के माध्यम से बताया कि इसमें क्या है, भार सहने की क्षमता होती है, जहाँ पर हाई लोड होता है वहाँ पर सिलिंड्रिकल रोलर बेयरिंग का यूज करते हैं। बैरल रोलर बेयरिंग <clears throat> का यूज कहाँ करते हैं, तो बैरल रोलर बेयरिंग में क्या होता है, इसके जो रोलर होते हैं बैरल के आकृति के होते हैं, <clears throat> एक प्रकार के ड्रम के आकार के होते हैं, जिसका डाया बीच में अधिक और किनारे क्या होते हैं, इसका जो साइज होता है कम होता है, ठीक है, ये हमने सीखा। बैरल रोलर बेयरिंग का दूसरा नाम हमने आपको बताया self alignment ball bearing, sorry self alignment roller bearing, ठीक है। इसमें क्या होता है कि इसमें जहाँ पर भी प्ले वहाँ पर हम किसी भी शाफ्ट में प्ले है, वाइब्रेशन, वहाँ पर हम बैरल रोलर बेयरिंग का यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये एक प्रकार की सेल्फ अलाइनमेंट रोलर बेयरिंग है। ठीक, तो दूसरा एक पॉइंट हमने आपको फिर से रियलाइज कर दें, क्या होता है इसका डायमीटर बीच में अधिक, किनारों पे कम। ठीक है, तो इसका प्रयोग वहाँ पर करते हैं जहाँ पर शाफ्ट को सीध में रखने में कठिनाई आती है। ठीक है, तो वहाँ पर इसका हम यूज करेंगे। अगला है नीडल रोलर बेयरिंग क्या होता है। नीडल रोलर बेयरिंग अभी हमने आपको फिगर के माध्यम से बताया था, फिर से एक बार आपको रिवीजन करवा दें। नीडल रोलर बेयरिंग में क्या होता है, इसके जो रोलर होते हैं वो सुई या नीडल के समान होते हैं। इसका जो रोलर होते हैं बहुत ही पतले होते हैं। इसका जो साइज पाया जाता है, जो नीडल रोलर का व्यास होता है वो दो एम एम से दो एम एम से दस एम एम तक आपका व्यास होता है। ठीक है फ्रेंड्स, कितना होता है, दो एम एम से दो एम एम से दस एम एम तक नीडल रोलर का व्यास होता है। जो इसकी लंबाई ली जाती है वो व्यास के आ, इसकी जो लंबाई ली जाती है नीडल रोलर की, वह व्यास से पाँच से दस गुना हमारी लंबाई होती है नीडल रोलर की। ठीक है, तो व्यास से पाँच से दस गुना नीडल रोलर की लंबाई होती है और जो डाया होता है दो एम एम से दस एम एम तक। ये चीज़ें आपको याद रखनी। नीडल रोलर बेयरिंग का वहाँ प्रयोग करेंगे जहाँ पर हमारी शुद्धता में कार हो, जहाँ पर शुद्धता में आ, कोई भी वर्कशॉप है, या फिर जैसे हमने एग्जांपल दिया था, अगर कोई शाफ्ट है एक्यूरेसी में काम कर रही है, बहुत ही एक्यूरेसी में हमें काम करने की ज़रूरत है जहाँ पर, तो वहाँ पर हम नीडल रोलर बेयरिंग का यूज़ करेंगे। जैसा कि हमारे हवाई जहाज़ में क्या है, बहुत हर पार्ट हमारे एक्यूरेसी में लगे होते हैं, तो नीडल रोलर बेयरिंग बेयरिंग भी हमें एक एक्यूरेसी में लगानी होगी। जो needle bearing needle roller bearing भी इसका वहीं पर यूज करते हैं। तो हवाई जहाज़ में हम नीडल रोलर बेयरिंग का यूज करते हैं, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है यहाँ पे taper roller bearing. Taper roller bearing से क्वेश्चन आपका आता है कि ऑटोमोबाइल उद्योग में किस बेयरिंग का यूज करते हैं, तो टेपर रोलर बेयरिंग का ऑटोमोबाइल उद्योग में करते हैं। टेपर रोलर बेयरिंग उद्योग के टेपर रोलर बेयरिंग में क्या होता है, इसके जो रोलर होते हैं टेपर में फिट होते हैं, तो इसलिए इसका नाम ये हो गया कि इसको हम टेपर रोलर बेयरिंग कहते हैं। और इसका कहाँ पर यूज करते हैं, क्योंकि देखिए इसमें थोड़ा मजबूती ज़्यादा आएगी जहाँ पर भी टेपर वाली चीज़ें होती हैं। तो होता क्या फ्रेंड्स, इसका हम ट्रकों में भी यूज करते हैं। ठीक है, मतलब कि जहाँ पर भी कह सकते हैं यहाँ पर वाइब्रेशन हो थोड़ा बहुत, तो वहाँ पर भी हम इसका यूज कर सकते हैं टेपर रोलर बेयरिंग का। ये ट्रक में हमने बताया। दूसरा ऑटोमोबाइल, देखिए ऑटोमोबाइल के अंतर्गत सभी आ जाती, गाड़ी वाड़ी कोई भी हमने नाम ले लिया तो उसके अंतर्गत हमारी आ जाएगी। तो टेपर रोलर बेयरिंग का प्रयोग कहाँ करेंगे, ऑटोमोबाइल उद्योग में करेंगे ये। ठीक है, दूसरा इसका मेन इंपॉर्टेंट है टेपर रोलर बेयरिंग का एक दूसरा नाम होता है, उसको बोलते हैं इंड थ्रस्ट बेयरिंग। क्या बोलते हैं, इंड इंग्लिश में इंड बोलते हैं और और thrust, T H R U S T, ठीक है। तो इंड इंड थ्रस्ट बेयरिंग बोलते हैं, टेपर रोलर बेयरिंग का दूसरा नाम है, क्या नाम है, इंड थ्रस्ट बेयरिंग। तो ये दो दो जो भी पॉइंट इंपॉर्टेंट पॉइंट वो हमने आपको बता दिया। आपको बहुत कुछ किताब में पढ़ने को मिलेगा, लेकिन जो एग्जाम में जिस टाइप का पूछा जाता है तो टेपर रोलर बेयरिंग का यूज कहाँ करते हैं, ऑटोमोबाइल सेक्शन में करते हैं। दूसरा नाम क्या है, एंड थ्रस्ट बेयरिंग है। अब सीधा हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो हमने यहाँ पे बेयरिंग के बारे में यहाँ पे सब कुछ जान लिया, अब सीधा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो फ्रेंड देख लेते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया, हाई स्पीड तथा चारों तरफ से पड़ने वाले भार में किस बेयरिंग का यूज किया जाता है। तो हमने आपको बताया कि सिंगल रो बॉल बेयरिंग जो होती है उसका हम प्रयोग कहाँ करते हैं, हाई स्पीड तथा चारों तरफ से लोड पड़ने वाली भार में यूज करते हैं। देखते हैं कहाँ पर ऑप्शन हमारा मिल जाता है सिंगल रो बॉल बेयरिंग का यूज। हमने बहुत अच्छे से इसको रटा दिया होगा तो आपको याद आ, याद हो गया होगा। तो जहाँ चारों तरफ से लोड पड़ रहा होगा वहाँ पर हम चारों तरफ से लोड अगर क्वेश्चन में दिया है तो वहाँ पर right answer single row ball bearing. अगर एक ही दिशा में अगर पूछा जाता है कि एक तरफ लोड पड़ रहा है या एक, एक दिशा में लोड पड़ रहा है, वहाँ पे डबल रो बॉल बेयरिंग का यूज करते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे किस बेयरिंग को इंड थ्रस्ट बेयरिंग कहते हैं। तो हम अभी हमने आपको याद कराया था टेपर रोलर बेयरिंग को क्या कहते हैं, इंड थ्रस्ट बेयरिंग कहते हैं। इसका यूज कहाँ करते हैं, ऑटोमोबाइल सेक्शन में करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं, हाई स्पीड तथा कम भार के लिए किस बेयरिंग का प्रयोग करते हैं। तो हाई स्पीड तथा कम भार हमने आपको क्या बताया था, पहले आपको single row ball bearing serial से याद करना है, फिर डबल रो बॉल बेयरिंग, फिर इसके बाद आपको लाना था एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बेयरिंग, इसके बाद हमको लाना था रेडियल कॉन्टैक्ट बॉल बेयरिंग। तो यहाँ पे हमारा एंगुलर कॉन्टैक्ट बेयरिंग है और हमने बताया था कि एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बेयरिंग का यूज कहाँ करते हैं, हाई स्पीड तथा कम लोड के लिए, ठीक। अब यहाँ पे अगर रेडियल लिखा होता है रेडियल कॉन्टैक्ट बॉल बेयरिंग, तो इसका प्रयोग करते हैं हाई स्पीड तथा हाई लोड के लिए करते हैं। यहाँ पे ऑप्शन में एक बैरल रोलर बेयरिंग दिया, तो बैरल रोलर बेयरिंग हमने आपको बताया इस, इसका प्रयोग हम क्या होता है कि इसमें हमारा जो बैरल होता है वो इसका बीच में डाया अधिक और किनारे कम होते हैं, है ना। तो इसके बारे में हमने आपको बता ही दिया है बैरल रोलर बेयरिंग के बारे में, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आएगा तो इसको भी डिस्कस करेंगे। वह कौन सी रोलर बेयरिंग है जिसका व्यास बीस से अधिक और किनारों से कम होता है। तो हमने अभी आपको बताया कि जिसका व्यास बीस से अधिक किनारों से कम होता है उसको हम बैरल रोलर बेयरिंग बोलते हैं, ठीक है। फिर हमारा राइट आंसर हो जाएगा D option. Barrel roller bearing का इंपॉर्टेंट यही है कि इसका दूसरा नाम क्या है, सेल्फ अलाइनमेंट रोलर बेयरिंग, क्योंकि ये आपस में अलाइनमेंट होता है, मूवमेंट करता है। तो जहाँ पर भी शाफ्ट को सीधे रखने में सीधे रखने में कठिनाई होती है, मान लो कोई शाफ्ट है उसको हम सीधे नहीं रख सकते, ठीक, कोई शाफ्ट है कि स्टेट हम उसको नहीं रख सकते हैं, मान लो किसी एंगल में है तो वहाँ पर हम बैरल रोलर बेयरिंग, मान लो कोई हमें जगह है, मान लो वहाँ पे जगह नहीं है, ठीक है, हम शाफ्ट को सीधे नहीं रख सकते, तो एक टेढ़ी रखने में या कह सकते हैं कि एंगल में शाफ्ट रखी हुई है तो वहाँ पर हम बैरल रोलर बेयरिंग का यूज करें, क्योंकि अगर कोई भी प्ले विले होता है तो वहाँ पर ये इसको सहन कर सकता है, अब एडजस्ट कर सकता है। तो बैरल रोलर बेयरिंग का दूसरा नाम क्या है, सेल्फ अलाइनमेंट रोलर बेयरिंग, ठीक है, इसका डाया बीच में अधिक होता है, किनारों में कम होता है, ये इसका मेन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, यहाँ पे हाई स्पीड तथा भारी लोड के लिए किस बेयरिंग का प्रयोग करेंगे। तो देखिए यहाँ पे भारी लोड बोल दिया है, तो यहाँ पे हमने आपको बताया रेडियल कॉन्टैक्ट बॉल बेयरिंग का यूज हम हाई स्पीड तथा भारी लोड के लिए करते हैं, जबकि सिंग जो हमारी यहाँ पे कौन सा यहाँ पे हमने बताया था एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बेयरिंग, इसमें क्या होता है, इसमें हाई स्पीड तथा कम लोड के लिए करते हैं। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे वह कौन सी रोलर बेयरिंग है जिसका, जिसके रोलर के पास दो एम एम से दस एम एम तक होता है। तो हमने अभी आपको बताया नीडल रोलर बेयरिंग में जो रोलर होते हैं उनका जो व्यास होता है वो दो एम एम से दस एम एम तक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे वह कौन सी रोलर बेयरिंग है जिसका प्रयोग ऑटोमोबाइल सेक्शन में किया जाता है। तो टेपर रोलर बेयरिंग जो हमारी होती है इसका हम प्रयोग ऑटोमोबाइल सेक्शन में करते हैं, तो राइट आंसर हमारा टेपर रोलर बेयरिंग हो जाएगा। इसका दूसरा नाम क्या होता है, एंड थ्रस्ट बेयरिंग, ठीक, ये चीज़ें आपको सब याद रखनी है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे एंग-, एंगुलर थ्रस्ट तथा रेडियल लोड के लिए किस बेयरिंग का यूज करते हैं। हमने आपको जो, अगर आपने वीडियो देख लिया होगा, जो एक क्लास आज दोपहर को हुई थी उसमें हमने आपको याद कराया था कि angular thrust road, angular thrust तथा रेडियल लोड के लिए हम यहीं से इसका नाम निकाल लेते हैं कि एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बेयरिंग का यूज करते हैं। तो हमारा यहाँ पे देखिए ऑप्शन भी मिल जाएगा, एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बेयरिंग का यूज एंगुलर थ्रस्ट तथा रेडियल लोड के लिए करते हैं। अगला क्वेश्चन है, ज़्यादा शुद्ध में चलने वाली शाफ्ट के लिए किस बेयरिंग का यूज करेंगे। तो हमने बताया था कि नीडल रोलर बेयरिंग हम अधिक शुद्धता में यूज करते हैं, तो needle ball bearing, needle roller bearing जो है यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा ज़्यादा शुद्ध में चलने वाली शाफ्ट के लिए, ठीक। अगला क्वेश्चन है, वर्टिकल मिलिंग मशीन में किस बेयरिंग का यूज किया जाता है। तो वर्टिकल मिलिंग मशीन में हमारी कौन सी बेयरिंग यूज करते हैं, हमने बताया था वर्टिकल मिलिंग मशीन मतलब जहाँ पर ये हमारी वर्टिकल शाफ्टें होती हैं वहाँ पर एक दिशा में लोड लगता है, तो वहाँ पर हम डबल रो बॉल बेयरिंग का यूज करते हैं। जहाँ पर चारों तरफ से लोड लग रहा है वहाँ पर हम चारों दिशा, चारों दिशाओं से जब लोड लग रहा हो तो वहाँ पर सिंगल रो बॉल बेयरिंग का यूज करेंगे, ठीक। तो यहाँ पे आपको याद हो, ये इसके क्वेश्चन के अकॉर्डिंग राइट आंसर जो हमारा हो जाएगा बी ऑप्शन। तो आपको वीडियो कैसा लगा है, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा है। वीडियो को शेयर कीजिएगा, हमारे चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, है ना। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कर दीजिएगा।
अगर आप हमारे लाइव टेस्ट ज्वाइन करने में कोई प्रॉब्लम है तो इस व्हाट्सएप नंबर पे आप मैसेज कीजिए, आप लाइव टेस्ट में ज्वाइन हो जाएंगे। लाइव टेस्ट की लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो ओके फ्रेंड्स, आज, आज हमारा जो लाइव टेस्ट होगा नाइट में 10 पी एम स्टार्ट होगा, चैप्टर हमारा बियरिंग होगा। तो ओके फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं बाद में, कल मिलेंगे और बाय बाय।